दोस्तों, आप सभी का इस कहानी के सातवें भाग में स्वागत है। अगर आप लोगों ने इस कहानी के छठवें भाग को अभी तक नहीं सुना है तो उसका लिंक कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है। आप लोग प्लीज़ लिंक पर क्लिक करके इस कहानी के छठवें चैप्टर को पहले ज़रूर पढ़ लें। सुबह अलार्म बजने से जैस्मिन की नींद टूटी। उसने बेड के कपबोर्ड की ओर हाथ बढ़ाकर फ़ोन उठाया, अलार्म बंद किया और खुद उठने के लिए हरकत में आई। कुणाल ने उसे वापस अपने ऊपर दबा लिया। सुबह हो गई है, जैस्मिन ने उनींदी सी आवाज़ में कहा। वो रोज़ सुबह पाँच बजे उठ जाया करती थी, फिर उसे नहा धोकर तैयार होकर नीचे भी जाना होता था। मालूम है, तुम थोड़ी देर और सो जाओ, बहुत बहुत ठंड, सॉरी बाहर बहुत ठंड होगी, कुणाल ने वैसे ही आंखें बंद की हुई कहा। लेकिन कोई बात नहीं, कभी कभी लेट चलता है, छः बजे उठ जाना, मैं अलार्म सेट कर देती हूँ, मैं उठा दूँगा, सो जाओ, कुणाल ने दोनों हाथों से जकड़े हुए ही कहा। जैस्मिन तो यूँ भी आधी नींद में ही थी। वापस कुणाल के सीने पे सिर टिका लिया और एक बार फिर कुणाल के साथ नींद की वादियों में उतर गई। जैस्मिन की नींद तब खुली जब उसे अपने चेहरे और गर्दन पर कुछ चुभता हुआ सा महसूस हुआ। उसने आंखें खोली तो कुणाल को अपने बहुत नज़दीक पाया। वो कभी उसके गालों पर, कभी गर्दन पर, कभी अपने गाल कभी नाक से सहला रहा था। कुणाल, मुझे आपकी दाढ़ी चुभ रही है, जैस्मिन ने उसके कंधों पर हाथ रखते हुए आधी नींद में ही कहा। वो उसे दूर करना चाहती थी, जबकि कुणाल पर अपनी ही मनमानी की धुन सवार थी। इसीलिए तो कर रहा हूँ, कुणाल ने अपना काम जारी रखते हुए कहा, पर रगड़ लग जाएगी, जैस्मिन ने अपने गालों और गर्दन को सहलाते हुए कहा। कुणाल ने चेहरा उठाकर जैस्मिन की ओर देखा, जो अभी अपने गालों और गर्दन पर हाथ फेर रही थी। कुणाल ने देखा वहाँ थोड़ा थोड़ा लाल हो गया था। वो खुद में मगन था, ध्यान ही नहीं दिया कि उसे वाकई रगड़ लग सकती है। अब वहाँ हल्की रेडनेस दिख रही थी और जैस्मिन को थोड़ी जलन भी हो रही थी। वो लगातार अपने हाथों से सहलाए जा रही थी। उसका पूरा ध्यान उसी ओर ही चला गया, जबकि कुणाल को अपनी की पे मलाल हुआ। उसने जल्दी से अपने होंठ वहाँ रख दिए। वो जो थोड़ी देर पहले जानबूझकर दाढ़ी छुपाने के लिए छेड़छाड़ कर रहा था, अब अपने गीले और नरम होठों से उसे आराम पहुंचा रहा था। जैस्मिन को गुदगुदी हो रही थी। वो जैसे ही सॉरी वो वैसे ही लेटी थी। और ये क्या तरीका ढूंढा कुणाल ने उसे उठाने का, इससे अच्छा तो वो तभी उठ जाती। उसने देखा छः बज गए थे। अपने दोनों हाथ कुणाल की चौड़ी छाती पे रखे और हल्का सा पुस्किया। क्या? कुणाल ने थोड़ा सा कठोर होकर कहा।
जो वो कहना चाह रहा था, जैस्मिन करने नहीं दे रही थी, इसीलिए थोड़ा चिड़चिड़ा गया। देर हो गई है कुणाल, नीचे जाना है और अभी तो मैं नहाई भी नहीं। जैस्मिन को बुरा सा लग रहा था कुणाल को, आखिर उसकी हालत पर तरस आ गई। कुणाल ने उसे छोड़ा और वापस अपनी जगह पे लेट गया, जबकि जैस्मिन उसके बाजू से सरकते हुए कंबल से बाहर निकलकर बेड से उतर गई। अब उसका रुख बाथरूम की ओर था और थोड़ा हड़बड़ी भी थी। जल्दी जल्दी नहा धोकर तैयार होने लगी। इस जल्दबाजी और कसमकस इस जल्दबाजी और हड़बड़ाहट के कसमस कस <laughs> कसम कस में आज फिर वो पायल पहनना भूल गई। जैस्मिन जैस्मिन ने अभी दरवाज़ा खोलने के लिए हाथ रखा ही था जब कुणाल की आवाज़ आई, तुम चाय लेकर ऊपर मत आना, मैं नीचे ही आ रहा हूँ। जी। जैस्मिन को लगा वो लेट है, इसीलिए कह रहा है, जबकि कुणाल नहीं चाहता था कि वो बार बार खुले छत पर आए। सुबह का ठंडा मौसम, धूप भी पूरी तरह निकली नहीं थी। कल वैसे भी वो ठंडे पानी में भीग गई, सर्दी होने का यूँ भी डर था। जाती हुई ठंड जल्दी पकड़ लेती है, इससे अच्छा है घर में ही रही, कम से कम अंदर का तापमान तो ठीक है। जैस्मिन किचन की तरफ जा रही थी, या तो चाय बनी हुई थी या उसे बनानी थी। नॉर्मली वो जब तक आती थी तब तक चाय बन चुकी होती थी। शायद आज वो लेट है, ख़त्म हो गई हो। वैसे भी कुणाल ने नीचे आने के लिए कहा था, अपने लिए ना सही, कुणाल के लिए तो उसे चाय बनानी थी। दादी को कुछ अटपटा लगा। जैस्मिन, जी दादी, यहाँ आओ। वो दादी के पास आकर खड़ी हो गई। दादी ने बस अभी अभी चाय पी थी। मम्मी, ताई, चाची सब उनके पास बैठी चाय पी रहे थे, जबकि कल्पना और काजल अभी तक उठी नहीं थी। जैस्मिन को लगा आज देर से उठने के लिए उसे कुछ कहेंगे। जो भी हो, कितना भी प्यार करते हों, था तो उसका ससुराल ही, और फिर इस घर के भी कुछ नियम कायदे हैं। लगभग सभी जल्दी उठ जाया करते थे और यहाँ के माहौल को देखते हुए कुणाल ने उसे ये हिदायत भी दी थी कि ये सब रूल उसे फॉलो करने होंगे। पर आज वो उसी की तरह सॉरी पर आज वो उसी की वजह से लेट थी। हे भगवान, क्या करूँ मैं इस आदमी का। एक तो ये समझ नहीं आता, फिर कभी समझने लगो तो इसी में उलझ कर रह जाती हूँ। अजीब दुविधा थी। खैर जो भी हो, वो जो भी कहें, घर की बड़ी थी, उसे सर झुकाकर चुपचाप सुनना था, उनकी बात माननी थी। वो अभी उनके कुछ बोलने का इंतज़ार कर रही थी, जबकि दादी किसी और ही फिराक में थी। उन्होंने उसके पैर की तरफ देखा जो सोने थे। जैस्मिन के चलने से ही उन्होंने पहचान लिया। आज उन्हें वो छनक सुनाई नहीं दे रही थी जिसे सुनकर वो खुश होती थी कि इस घर में एक बहू है, नई नवेली, उसके कुणाल की दुल्हन, जिसे वो दिलो जान से प्यार करती हैं, उस पर अपनी जान लुटाती हैं। तुम्हारी पाजेब कहाँ है? वो दादी मैं मैं आज फिर पहनना भूल गई। जैस्मिन पहले थोड़ा अटकी, फिर तुरंत बोल गई। उसने हाथों से अपने सर पर रखी चुन्नी को ठीक किया तो चूड़ियाँ बोल उठी। ये खनक ही इस घर की रौनक थी और दादी के चेहरे की दमक। माँ, ताई, चाची सबके चेहरे चमक उठे और होठों पे हंसी फैल गई। वो जानती थी दादी क्या सोच रही हैं। ये कुणाल तुम्हारी पायल रोज़ निकलवा देता है और खुशखबरी अभी तक तुम दोनों ने मुझे नहीं दी। नहीं, दादी ने अट्टहास करते हुए कहा। जैस्मिन को अब जाकर समझ आया कि वो सब लोग उसके पायल न पहनने की वजह से क्या निकालते थे और रोज़ उस पर क्यों हंसते थे। जब जब वो पाजेब पहनना भूल जाती थी, जैस्मिन का वहाँ खड़ा रहना दूभर हो गया। क्या करे, दो पीढ़ी का गैप था दादी और उसमें। ऊपर से घर की सब औरतें वहीं बैठी थी। माँ, आप भी क्यों बेचारी को परेशान कर रही हैं? अभी तो महीना भर भी नहीं हुआ है शादी को, हद करती हैं आप भी। अभी इसे बांध कर अभी ही इसे बांध कर बिठा दोगी? पहले ताई जी ने, फिर माँ ने कहा। जैस्मिन को तो कुछ कहना सुनना समझ ही नहीं आया। उससे वहाँ खड़ा भी नहीं जा, जा रहा था। वो चाय का बहाना करके रसोई में आ गई, जबकि चाची उसके साथ ही आई। अरे तो क्या गलत कह रही हूँ, रोज़ रोज़ इसकी पायल गायब मिलती है। अब मेरा क्या भरोसा, भगवान कब उठा ली, पड़पोती की आस तो करूँगी ना इससे। माँ, कुणाल आता ही होगा, ताई जी ने ध्यान दिलाना चाहा, क्योंकि सुबह सुबह जैस्मिन की टांग खिंचाई शुरू हो गई थी। हाँ तो उसे भी बोल दूँगी, मैं क्या डरती हूँ उससे। माँ अपना सपना संजोई रही है, कहते हुए ताई और माँ भी उठ खड़ी हुई। कुणाल सीढ़ियों से आता दिखा तो वो बोलती बोलती चुप हो गई। दादी का कोई भरोसा नहीं, वो उसे कह भी सकती थी, ना जाने क्या क्या ख्वाब पाले बैठी हैं। जबकि उन्हें लगता था जैस्मिन की अभी ज़्यादा उम्र नहीं है, इकलौता पोता था उनका। उनकी उम्मीद भी अपनी जगह सही थी, पर वो कोई बंधन इतनी जल्दी अपने बेटे के गले में नहीं डालना चाहती थी। ये उन दोनों की मर्जी होनी चाहिए। ऐसी बातें अक्सर बच्चों पर दबाव बना जाती हैं और फिर वो सोच समझ कर डिसीजन नहीं ले पाती। जो भी हो, उनकी तरफ से ये छूट उन्हें मिलनी चाहिए कि वो अपनी मर्जी से बेबी प्लान करें। जैस्मिन बेटा, कुणाल के लिए चाय ले जाओ, माँ ने अंदर आकर कहा। कैसे सामना करेगी वो? अभी अभी दादी ने उसे क्या कह कर भेजा था, कोई और दे आता तो क्या हो जाता। चाचा जी ने जैस्मिन की मनोदशा समझ ली। लाओ मैं दे आती हूँ।
तुम खुद के लिए ले जाओ। चाची ने कुणाल के लिए कप लिया और जैस्मिन को कहते बाहर निकल गई। माँ कल्पना और काजल नहीं उठी? अभी नहीं, वो रात देर से सोई ना, उठ पाएँगी। तुम्हारे साथ ही तो बातें। जैस्मिन, ये तुम्हारे गले पे क्या हुआ? रगड़ और लालिमा देखकर ताई जी ने पूछा। गाल भी कुछ लाल लाल थे। वो जैस्मिन ने तो कुछ कहते ना बना, जबकि कुणाल जो चाय का आखिरी घूंट भर रहा था, उसकी चाय मानो गले में ही अटक गई। क्या बताए, ये उसकी करामात थी। कुणाल को अपनी जाति का सिर से एहसास हुआ। सॉरी, जाति का फिर से एहसास हुआ। सच में उसे उसकी स्किन टाइप का ख्याल रखना चाहिए था। और रोज़ सुबह अपनी दाढ़ी कितनी बेरहमी से जैस्मिन की स्किन से रगड़ रहा था। वो बस नींद से जगाने के लिए चुभा रहा था, लेकिन उसमें कितने आगे बढ़ गया उसे ख्याल ही नहीं रहा। वो माँ शायद, हाँ शायद कल ठंडे पानी की वजह से स्किन फट गई है, पर बेटा ये तो रगड़ लग रही है, उन्होंने फिक्रमंदी से कहा। वो ऐसे हो जाता है, हवा भी ठंडी थी ना तो। जैस्मिन ने जैसे तैसे बहाना बनाया, जबकि कुणाल का बाहर बैठे रहना मुश्किल हो गया। गलती उसी की ही है, वो उसमें कुछ ज़्यादा ही खो गया था। और जब तक जैस्मिन ने उसे ये एहसास नहीं दिलाया तब तक वो अपनी मनमानी कर चुका था। दादी, मैं ताऊ जी के पास जा रहा हूँ, कुछ ज़रूरी बात करनी है उनसे। कुणाल उठा और जल्दी से बाहर चला गया, जबकि जैस्मिन कल्पना और काजल को उठाने का बहाना करके वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गई। घर की चारों औरतों ने आज सुबह सुबह दोनों की क्लास लगा डाली थी, जिसमें अल्टीमेटली बेचारी जैस्मिन ही फंस कर रह गई और दोनों बार उसे ही जवाब देना पड़ा। वो भी छत पर खड़ी थी। दोपहर का वक्त था, दिन अब खुलने लगा था। आजकल धूप काफ़ी तेज़ होती है। फरवरी की आखिरी दिन चल रहे थे। अब तक जो चारों ओर सरसों ने अपनी पीली आभा बिखेर रखी थी, वो सिमटनी शुरू हो गई थी। जैस्मिन इस वक्त छत पर खड़ी होकर खेतों को ही निहार रही थी। उसे भी कुणाल वाली लत लग गई थी। जब भी छत पर आती, एक बार चारों ओर फैले खेतों को ज़रूर देखती। कुणाल के लिए वो उसका अभिमान था। किसानों को उनके अपने खेत, उनकी ज़मीन, उनकी माँ होती है, जबकि जैस्मिन के लिए वो प्रकृति का बेहद प्यारा और खूबसूरत तोहफा था, जिसमें वो अक्सर डूब ही जाती थी। कितना कुछ बदलता है प्रकृति में, हर दिन हर क्षण। जब वो यहाँ आई थी तो इन्होंने धानी चुनर ओढ़ रखी थी, फिर सरसों में फूल खिले थे और ये धानी रंग पीले रंग में तब्दील हो गया। अब जैसे जैसे फूल सिमट रहे थे और सरसों की बालियाँ निकल आई थी, ये एक बार फिर अपना हरा रंग दिखाने लगी हैं। जैस्मिन इन चीज़ों को कितना एंजॉय करती, ये वही जानती थी। प्रकृति ने उसका मन मोह लिया था। ये सब कुणाल के पीछे अच्छा लगने लगा था या अपना घर होने का गुरूर, जैस्मिन को नहीं पता। पर वो नीले आकाश के नीचे खड़ी अब धरा की कहीं पीली कहीं हरी तो कहीं ज़मीन की रंग बिरंगी चादर को देख रही थी।
कितना हसीन और अनुपम दृश्य था ये। जैस्मिन मानो इसमें कैद होकर रह गई। भाभी माँ भाभी माँ आपको नीचे बुला रही हैं। जैस्मिन दोपहर के वक्त कुणाल और खुद के कपड़े ऊपर रखने आई थी, फिर उसे कंबल वगैरह भी धूप लगाने थे। घंटा हो गया उसे आए। कमरे की साफ़ सफ़ाई और चीज़ें सेट करने में वक्त का पता ही नहीं चला। और जब, सॉरी, और अब जब नीचे जाने लगी तो इस कुदरती नज़ारे को देख कर बरबस ही उसकी आँखें इस पर ठहर गई। वो तो कहीं खो सी गई। जैस्मिन ने वहाँ जमी अपनी नज़रें खींच कर हटाई और कल्पना के साथ नीचे चल पड़ी। तीन बज गए थे और ये रोज़ चाय का वक्त होता था। सर्दी हो या गर्मी, शाम की चाय सब लोग इस वक्त ही पीते थे। जैस्मिन काम पूछकर किचन में घुस गई और कल्पना उसका हाथ बटाने लगी। काजल बस बातों की ही हुक्मदार थी, सो इसी मकसद से उन दोनों के पीछे ही आ गई। आइए भाभी, आज आपकी रॉकी और रोनी से दोस्ती करा देती हूँ, वो भी अच्छी और पक्के वाली, फिर आपको इनसे डर नहीं लगेगा, काजल ने जैस्मिन का हाथ पकड़ते हुए कहा, जो किचन में काम कर रही थी। कल्पना भी जैस्मिन का हाथ बटा रही थी, जबकि दादी और सब औरतें बाहर बैठी थी। जैस्मिन चाय बना रही थी और वो चाय का इंतज़ार कर रही थी। दोपहर का वक्त था, धूप भी अच्छी थी, घर पर कोई नहीं था, बस औरतें ही थी। चाय पीकर चलते हैं भाभी बाहर, वैसे भी आप घर के आगे की तरफ कम ही जा पाते हो। वो ठिकाना घर के आदमियों का था, बलराज जी तो वहीं रहते, फिर पापा भी अक्सर घर होते तो उन्हीं के पास रहते। चलो ना भाभी, सॉरी चलोगी ना भाभी, काजल ने उछल कूद करते हुए कहा। वो जैस्मिन को पक्का कर रही थी, जबकि जैस्मिन ने अब तक कोई जवाब नहीं दिया। वो बस उसकी बातें सुन बातें सुनकर मुस्कुरा रही थी। कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें उसके लिए संजीवनी बूटी ढूंढने की। रॉकी रोनी से दोस्ती अपने आप हो जाएगी, तुम उसके लिए कुछ ना ही करो तो बेहतर है। पिछले दिनों का अपना कारनामा याद नहीं तुम्हें? ऊपर से भाग और खड़े हुए। उस दिन तो कुणाल आ गया था वक्त पर, आज तो कोई घर पर ही नहीं है। अगर उन्होंने काट लिया तो इंजेक्शन जैस्मिन को लगाने पड़ेंगे। तुम्हारा क्या जाता है? चाची बाहर बैठे ही तुनक कर बोली। सब भूल जाएं, पर वो अपनी बेटी की गलती कैसे भूल सकती थी। एक तो ये मम्मी कभी शुभ शुभ नहीं बोल सकती। काजल बड़बड़ाई और बाहर निकली। मंथरा मुझे कह रही थी और काम कहती हैं खुद भिड़ाने वाले। सारा घर भूल गया उस बात को, पर नहीं आप भूलेंगी ना, किसी को भूलने देंगी। माँ चोट लगी हो तो मरहम पट्टी पर, सॉरी माँ चोट लगी हो तो मरहम पट्टी कर उसका इलाज किया जाता है, बार बार घाव को कुरेदा नहीं जाता। दादी आप समझाइए ना मम्मी को। काजल बाहर आकर बोली। काजल की बड़ी बड़ी बातें सुनकर ताई और माँ की तो हंसी छूट गई और दादी बेचारी उसे देखती ही रह गई। ये माँ बेटी आज फिर उन्हें बीच में ले लेंगे। घर का बड़ा बुजुर्ग होना भी कोई आसान काम नहीं। घर मामले में सॉरी, हर मामले में बीच में बोलना पड़ता है, अपनी राय सलाह मशवरा देना पड़ता है। और ऐसे दो जनों में तनातनी हो तो बिचौलिया और बनना पड़ता है ताकि उनमें सुलह हो जाए। जाने दो ना बहू, अच्छा काम ही तो कर रही है। तुम जाओ बेटा, चाय पी गए थोड़ी देर बाहर हो आओ, धूप भी अच्छी है, फिर थोड़ा जैस्मिन घर भी अच्छे से देख लेगी। यूं ही घर की बहू का बाहर कम निकलना हो पाता है। दादी काजल की बातों से सहमत थी। माँ, आप फिर इसकी बातों में आ रही हैं, तुम बहुत डरने लगी हो, इतनी भी शरारती नहीं है, तुम खामखा बेचारी को सुनाती रहती हो। अब वो क्या ही बोलेगी जब दादी ने इजाज़त दे दी थी। थोड़ी देर बाद वो तीनों घर के बाहर बैठी थी। रॉकी और रोनी घर के आगे ही रहते हैं। जैस्मिन उन्हें देखकर ही डर जाती थी। हालांकि अब महीना हो गया था और उनसे उनकी जान पहचान भी हो गई थी। वो डरती तो वो ज़्यादा डरा देते, वरना कभी उन्होंने उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं की थी। काजल उनके साथ खेल रही थी, कल्पना भी खड़ी खड़ी उन्हें दुलार रही थी, पुचकार रही थी। जैस्मिन घर की ये साइड आज गौर से देख रही थी। घर से बाहर जाते और इसमें एंटर होते वक्त ही वो ज़्यादातर यहाँ आई थी, या कभी ताऊ जी और पापा को चाय या कुछ सामान देने के लिए, वरना गांव का कोई आदमी या कोई मेहमान आया हुआ ही रहता। औरतों का यहाँ कोई काम नहीं था। जैस्मिन ने घर के आगे बराबर की साइड देखा, जहाँ बड़ा सा गैरेज था और पास में काफ़ी सारी जगह खाली पड़ी थी। खुला मैदान, कुछ पेड़ थे और ट्रैक्टर वहाँ खड़े हुए थे। कुणाल और ताऊ जी आज गाड़ी लेकर गए थे, इसीलिए कुणाल की जीप यहीं खड़ी थी। कुणाल ज़्यादातर जीप का यूज करता। पास में ही कुणाल की बुलेट खड़ी थी। रेहान और कुणाल अक्सर दोनों बुलेट पर ही घूमते थे और उससे आगे की साइड जो पीछे बाड़ी से जुड़ी हुई थी, वहाँ सब मशीनरी थी जो खेतों में काम आती हैं। जैस्मिन देखते देखते थोड़ा आगे बढ़ गई। कितना बड़ा उसका था, सॉरी, कितना बड़ा घर था उसका, और अब ये उसका था। जब भी वो इस बारे में सोचती तो फूल कर कुप्पा हो जाती थी। ये सब कुणाल की वजह से उसे मिला था। इतने सारे रिश्ते, इतना बड़ा परिवार, इतना बड़ा घर, ये ज़मीन जायदाद जो सब उसके हिस्से में आई थी, ये सब बस उस एक इंसान की वजह से थी जो अब उसका था। जैस्मिन को अपनी किस्मत पे नाज हुआ और साथ ही साथ कुणाल पर भी। आज क्या कुछ नहीं था उसकी ज़िंदगी में। उसके नाम भर होने से उसकी ज़िंदगी आबाद थी, रोशन थी। भाभी, आपको कभी कभी वो आदमी बोर नहीं लगता? काजल ने उन दोनों के साथ खेलते हुए कहा। जैस्मिन अचरज में पड़ गई। कौन, किसकी बात कर रही थी वो? भाभी, वो कुणाल भैया की बात कर रही है, आप बिल्कुल ध्यान नहीं देना उस पर। उस दिन तो वो आदमी राम जैसा था, आज इसे बोर लगने लगा। वो बिल्कुल मचलते समुद्र सी थी, जिसमें भांत भांत की लहरें उठती रहती थी। कभी एक बात पर टिकती ही नहीं। कहाँ जैस्मिन मन ही मन कुणाल को दुआओं में याद कर रही थी और कहाँ काजल ने उसे ये कह दिया था, वो भला कहाँ से बोर हैं। हालाँकि शुरू शुरू में उसके विचार भी वहीं थे, पर उन लम्हों को सिर्फ जैस्मिन ने ही जिया था, जो प्यार भरे पल कुणाल ने उसकी झोली में डाले थे। अब ये साइड तो उनके भाई की वो बहनों को नहीं बता सकती थी कि वो सच में बोर था या नहीं। जैस्मिन बस उसकी इस बचकानी सी बात पर मुस्कुरा दी। ये मुस्कुराहट और फैल गई जब गाड़ी आती दिखी। कुणाल घर आ गया था। उसे कुणाल की याद आ रही थी। अभी तो ये सब बातें हैं उसके जहन में आई और वो बस उसे एक झलक देखना चाहती थी। अरेंज मैरिज में नई नई शादी में ये सब एहसास अक्सर उभर आते हैं और अगर संयुक्त परिवार हो तो बस अपने सोलमेट को एक बार देख लेने की चाहत अक्सर सिर उठाती रहती है और वो नई शादीशुदा जोड़े उसमें संतुष्ट भी हो जाते थे। जैस्मिन भी ऐसे ही सिलसिले से गुजर रही थी। कार जल्दी ही आकर घर के आगे थम गई। कुणाल ड्राइविंग सीट से उतरा। जैस्मिन की आँखों को मानो ठंडक सी मिल गई हो और दिल को राहत पहुँची। बाकी कुछ उसने नोटिस किया ही नहीं। कुणाल को नज़र भर देखा और उसकी सूरत को ज्यों का त्यों दिल में बसा लिया। कुणाल ने बस एक नज़र उसे देख कर नज़रें घुमा ली। जैस्मिन भी जगह और स्थिति को अच्छी तरह वाकिफ़ थी, इसीलिए वो जल्दी हालात की जद से बाहर आई। आगे की सीट से ही ताऊ जी बाहर निकले। पापा आँखें बंद किए पीछे की सीट पे बैठे थे। तीनों के चेहरे के हाव भाव कुछ बिगड़े हुए थे। थोड़ी मायूसी, थोड़ी खामोशी दरमियाँ थी। किसी बात की टेंशन या कोई परेशानी में थे शायद। जैस्मिन अंदर आ गई, जबकि कल्पना और काजल उनके लिए पानी लेकर गई। कुणाल बाहर ही रखे मोड़े पे बैठ गया और ताऊ जी चारपाई पर। पापा ने चेयर उठाई और बैठते हुए पानी का गिलास थाम लिया। किसी के गले से नहीं उतर रहा था पानी का एक घूंट भी। कल्पना और काजल ने कुछ नहीं कहा। वो अंदर चाय लेने चली आई। तब तक जैस्मिन ने चाय बनाकर कप में भर दी थी। दादी भी उनके पीछे पीछे बाहर चली गई। क्या हुआ होगा? हमेशा दस पंद्रह दिन में एक बार ये साथ में कहीं जाती और फिर मुँह लटका कर वापस आ जाती। कुणाल के साथ उसका रिश्ता अब खुलने लगा था, पर इतना भी नहीं था कि वो उससे खुलकर कुछ पूछ पाती या बातें कर पाती। अंडरस्टैंडिंग बन रही थी, धीरे धीरे आगे भी बढ़ रही थी, पर फिर भी एक लेवल जो दोनों के बीच में बना हुआ था वो कायम था। वो जान पहचान कम होने का हो या उम्र का, सोच का फ़र्क हो या आदमी और औरत का, उसे नहीं मालूम, पर कुछ ऐसा था जो चाह कर भी जैस्मिन उससे पूछ नहीं पाती। कुणाल का सख्त रवैया ने उसे थोड़ा लिमिट में रहने पे मजबूर कर दिया था। वो अक्सर नए नए लोगों से कम ही घुल पाती थी। ऊपर से कुणाल की सख्ती ने दोनों के बीच में एक अनदेखी दीवार भी खड़ी कर रखी थी, वो भी इन लिमिट को क्रॉस नहीं कर पाई। कुणाल थोड़ा था ही अंतर्मुखी, वो आगे बढ़कर पहले उसे कुछ नहीं बताता था। जैस्मिन बस सोच कर ही रह गई। जैस्मिन बेटा, तुम तैयार हो जाओ, कुणाल तुम्हें मंदिर ले जाएगा। बहू, तुम पूजा का सामान तैयार करो, दादी ने अंदर आकर कहा। वो अभी रसोई के दरवाजे पे खड़ी थी। चाची और जैस्मिन किचन किचन संभाल रही थी। शाम के खाने की तैयारी में व्यस्त थे सब, जबकि माँ और ताई जी बाहर का काम देख रही थी। जी माँ। चाची जी को सब मालूम था, इसीलिए उन्होंने आगे कोई सवाल जवाब नहीं किया, जबकि जैस्मिन बस सोचती ही रह गई। इस तरह अचानक मंदिर क्यों, क्या पूछे, जरूर ही ज़रूरी ही होगा। दादी अपने तीनों बच्चों को बाहर देख कर आई थी, जो परेशान बैठे थे। ज़मीन को लेकर कोई विवाद था जो कोर्ट में चल रहा था। अदालत की तरफ से मिलती तारीख पर तारीख और मसले का कोई हल ना मिल पाने की वजह से हर बार यही होता, उनके चेहरे उतर जाते। अपनी ही ज़मीन उन्हें हाथ से जाती दिख रही थी। ये नहीं था कि उनके पास इसे साबित करने के लिए प्रूफ नहीं थे, बल्कि सामने जो पक्ष था वो निर्दयी और निर्मम किस्म का था। वो ज़मीन के लिए किसी भी हद तक जा सकता था और कुणाल को इसी बात की टेंशन थी, अपनों की परवाह थी कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए। जितना जल्दी और शांति से ये मामला हल हो जाए बेहतर था, पर हर बार उन्हें मायूसी ही हाथ लग आती थी। कभी तारीखों के केस सॉरी कभी तारीखों में केस उलझ जाता तो कभी उस इंसान की कुटिल नीतियों की वजह से कुणाल परेशान हो जाता। जैस्मिन तैयार होकर आई। दादी ने पूजा का सामान थमाते हुए कहा, हमारी ज़मीन हमारी माँ है, मातृभूमि है जैस्मिन, इसे यूं ही नहीं छोड़ा जा सकता। कैसे कुछ उलझ कर रह गया है। तुम दिल से मन्नत करना कि ये परेशानी जल्दी दूर हो, ताकि तुम्हारे पति को भी संतोष मिले, वरना वो यूं ही इसके पीछे ख्वार होता रहेगा। दादी ने जैस्मिन को समझाते हुए कहा। जैस्मिन ने हाँ में गर्दन हिलाई और बाहर चली आई। दादी ने कुणाल को बाहर ही रुकने के लिए कहा, जो अभी भी बाहर मुड्ढे पे बैठा उसका इंतज़ार कर रहा था। काजल बाइक की चाबी लेकर आना। कुणाल ने मुड्ढे पे बैठे हुए ही गाड़ी की चाबियां हाथ में उछालते हुए कहा। काजल और कल्पना, दादी, जैस्मिन सब साथ ही बाहर आ रहे थे। काजल चाबी के लिए मुड़ी और जैस्मिन की सांस अटक गई। क्या वो उसे बाइक पर लेकर जाएगा? ये गाड़ी किस लिए है? इससे अच्छा तो जीप ही ले जाता। कैसे संभालेगी वो सब? ये पूजा का सामान, हाथों में टोकरी देखते हुए सोचा। ऊपर से ये सलवार कमीज़ और सर पर दुपट्टा हवा से उड़ नहीं जाएगा। उफ।
जैस्मिन ने कंफ्यूज सी नज़रों से कुणाल को देखा, जबकि कुणाल बेपरवाह बैठा था, मानो उसे कुछ समझ आया ही नहीं। जैस्मिन अभी इल्तजाई नज़रों से देख रही थी। दादी, ताऊ जी, पापा, कोई तो कुछ बोले, क्या वो अपनी नई नवेली दुल्हन को बुलेट पर लेकर जाएगा? मुझे नहीं ये फटफटिया पसंद है, जैस्मिन ने मन ही मन झल्ला कर कहा, पर सुनने वाला कोई नहीं था और वो मन महसूस कर रह गई। जैस्मिन के चेहरे पे आते जाते भाव को कुणाल ने बखूबी गौर किया था। काजल ने चाबी लाकर कुणाल के हाथों में थमा दिया। कुणाल ने गाड़ी की चाबियाँ काजल के हाथों में दे दी ताकि वो जाते वक्त अंदर ले जाए। सब इधर उधर हो गए, बस जैस्मिन ही थी जो अब तक उलझी हुई सी ही बुलेट के पास खड़ी थी। बैठो, क्या कोई मुहूर्त निकलवाना पड़ेगा? कुणाल ने उसे ना बैठते देख कर कहा। कुणाल और जैस्मिन मंदिर में हाथ जोड़े भगवान की मूर्ति के आगे खड़े थे। कुणाल ने अपनी आंखें खोली तो जैस्मिन को अभी मन्नत में मगन देखा। वो हाथ जोड़े, आंखें बंद किए, सिर को झुकाए ऐसी मुद्रा में खड़ी थी। कुणाल को वो खुद एक देवी सी प्रतीत हो रही थी, मानो कोई हसीन मूर्त हो। कुणाल ने खुद को बहुत रोकना चाहा, लेकिन वो बेखुद हो रहा था। जैस्मिन पहले दिन से उसके बंजर सी ज़मीन पे बारिश की बूंदों सी बरस रही थी। जैस्मिन कुणाल जैस्मिन कुणाल की सब परेशानियां दूर होने की कामना कर रही थी। कुणाल ने उसे प्रार्थना में लीन देखा तो उसके मन में दबे जज्बे ने हाथ पैर मारना शुरू कर दिया। बचपन में उसने दादी से किस्से कहानियों में सुना था कि औरतों के कई रूप होते हैं। वो लक्ष्मी, सरस्वती, सीता, पार्वती, अन्नपूर्णा, दुर्गा, काली कई रूपों में विद्यमान रहती है। कहते हैं कि औरत गृह लक्ष्मी होती है। वाकई वो लक्ष्मी का रूप होती हैं। जब वो एक घर को अपना घर मानकर सब कुछ उस घर और घर में रहने वाले व्यक्तियों के नाम न्यौछावर कर देती हैं। जब वो किसी मुद्दे पर राय देती हैं तो ज्ञान की देवी सरस्वती कहलाती हैं। कुणाल ने ये कई बार महसूस किया था। जब भी वो दादी से किसी बात पे मशवरा करता, वो हमेशा उसे प्यार और अपनेपन से ही राय बताती, उसे समझाने का प्रयास करती, उसके क्रोध को शांत करती। आदमी एक बार सब्र छोड़कर अपना आपा खो भी बैठे, तब भी औरतें धीरज से काम लेती हैं। कितनी भी मुश्किल आए, वो धैर्य का सिरा थामे रहती हैं और अपनी दादी की पूरी ज़िंदगी कुणाल के लिए इसका एक जीता जागता उदाहरण थी कि उन्होंने कभी भी सब्र का आंचल नहीं छोड़ा। घर संभालने में औरतों का कोई कोई सानी नहीं, बल्कि घर ही उनकी मौजूदगी में बनते हैं, नहीं तो मकान ही कहलाते हैं। उसमें उसने माँ, चाची, ताई को अन्नपूर्णा के रूप में देखा।
जब वो उसकी भूख का ख्याल करती, उसे खाना ड्यूटी समझकर नहीं, बल्कि प्रेम से खिलाने वाली। चाहे वो दोपहर में आए या आधी रात को, हमेशा उन्हें इस बात का ख्याल रहता कि वो कुणाल को गर्मा गर्म खाना परोसना है, वो खुद भूखे रह लेंगी, लेकिन घर के हर सदस्य की भूख का ख्याल पहले करती हैं। और ये गुण अब जैस्मिन में दिखने शुरू हो गए थे। जब वो उसके लिए आधी रात तक भी इंतज़ार कर लेती थी। वाकई उसने एक औरत में कई कई रूप देखे हैं। नवदुर्गा यूँ ही नहीं कहलाती, वो इनकी हकदार हैं। वो काबिलियत और सहालियत रखती हैं। इस उपनाम की, इस पदवी को उनसे बेहतर और कोई सुशोभित नहीं कर सकता। वो ज़मीन पर शक्ति का प्रतिरूप होती हैं। ये घर परिवार से मिले संस्कार होते हैं। जब लड़के उनकी इज़्ज़त करना सीखते हैं, उन्हें वो मान सम्मान और स्थान देते हैं जिसकी वो अधिकार रख, जिसका वो अधिकार रखती हैं। और जैसे जैसे वो जैस्मिन को जान रहा था, वो उसे हर पायदान पर खरी उतरती नज़र आई। जैस्मिन पूरी तरह कुणाल के मयार पर फिट बैठती थी। कुछ बातें जिनसे वो अब भी अनजान थी, पर वो धीरे धीरे रूबरू हो रही थी। एक गृहिणी का कार्य कितना दुष्कर होता है, वो कितने सारे काम एक साथ कर लेती। ये एक भी वजह है कि उनका वेतन तय नहीं किया जा सकता। यदि दे तो भी किस किस कार्य के लिए दे, और उस प्रेम का क्या जो सब पर न्यौछावर करती हैं। ये सब निस्वार्थ होता है, बदले में खुशियों की चाहत होती है, वो भी सबके लिए। जैस्मिन ने भी घर बसाने में सुकून चाहा था, एक भरा पूरा परिवार और उसके मन को समझने वाला, उसका हम कदम, हमराह, हम सफ़र, जो भी नाम दे दुनिया, लेकिन उसी की तरह उसके प्रति वफादार, बस यही चाहत थी। भले ही कुणाल ने कठोरता का आवरण ओढ़ कर जैस्मिन को एक हद तक ही अपने नज़दीक आने दिया, लेकिन जैस्मिन का कभी अपमान नहीं किया। वो उसकी सहायता ही करता था और जो पर्दे अब तक उन दोनों के बीच में थे, वो आवरण भी धीरे धीरे हटता जा रहा था। एक दिन आएगा जब वो अपने मन के सब पर्दे उसके सामने खोल सकेगा। वो द्वंद्व, वो पीड़ा जिससे वो अब तक अकेले जूझता आया है, उनकी अगर कोई दवा थी तो वो जैस्मिन ही थी। कुणाल को भी अपना दुख दर्द बांटने वाला मिल गया था। वो उसके साथ सुख दुख साझा कर सकता था। ये साझेदारी ही इस रिश्ते को अहम बनाती है। कुणाल ने अब इन बातों को समझना शुरू कर दिया था। वो बस अपनी किस्मत पर निहाल हो सकता था, जो उसे देखकर हो भी रहा था। वो कितना तत्लीन थी ईश्वर की भक्ति में, मानो वही एकमात्र सहारा हो। अपना सब कुछ उन्हें सौंप रही थी। उन समर्पण, प्रेम, विश्वास और समर्पित मुद्रा ने कुणाल का मन मोह लिया।
जब हम ईश्वर के आगे आँखें बंद कर हाथ जोड़ कर खड़े होते हैं, वो एक पवित्रता दिखलाता है, केवल मन को शांत नहीं करती, बल्कि ये भी बतलाते हैं कि हम चाहें जितनी ही बड़े हो जाएँ, ऊपर उठ जाएँ, हमसे भी ऊपर कोई बैठा है जिसके हाथों में हम सब की बागडोर है। अहंकार को अगर ख़त्म करना है तो हर इंसान को दिन में एक बार कम से कम अपने इष्ट को ज़रूर याद करना चाहिए। तब हमें समझ आता है कि हम कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं और कितना कर सकते हैं और कितना नहीं। पुजारी जी ने पूजा का सामान रख बास्केट वापस ला दी। जैस्मिन ने भी हाथ जोड़ते हुए एक बार और ईश्वर को नमन कर आँखें खोल ली। मंदिर से लौटते वक्त उन्होंने पुजारी जी के पाँव छुए। वो सीढ़ियों पर आकर एक बार और मुड़ी, झुककर प्रणाम किया, सीढ़ियाँ उतरने लगी। कुणाल ने ये सब ध्यान देख ध्यान से देखा। वो आया, उसने हाथ जोड़ पंडित जी को प्रणाम किया और ईश्वर की वंदना की। वापस मुड़ते वक्त सीढ़ियों पे एक बार झुका और बाहर निकल आया, जबकि जैस्मिन ने कितनी देर खुद को पूजा में डुबाए रखा। दादी की पसंद वाकई अच्छी थी, वो अपने संस्कार नहीं भूली। आज एक मलाल जागा, वो अपने आप में खो गए। जैस्मिन के साथ अन्याय कर गया था। उसे नए वा, वातावरण में ढलने के लिए कुणाल की ज़रूरत थी, पर वो अभी कैसे कहता। कुणाल को जैस्मिन की ज़्यादा ज़रूरत है। कुछ पनप चुका था, कुछ पनप रहा था। प्यार और विश्वास दोनों ही इस रिश्ते की नींव हैं। समय तो लगना था। मंदिर थोड़ी ऊंचाई पे बना था, कम से कम तीस चालीस सीढ़ियाँ होंगी। जैस्मिन उतरते हुए आसपास फैले गांव को देख रही थी। कुछ घर पास में थे, कहीं किसी के खेत थे, कहीं किसी के पशु बंधे हुए थे। शाम की गोधूली बेला थी, फरवरी के दिन खुलने लगे थे। हालांकि सुबह सवेरे ठंड रहती है और गांव की ठंडक भी अच्छी खासी थी, पर फिर भी ये दृश्य मनोहर था। वो सब कुछ पहली बार देख रही थी। शादी के बाद एक बार पहले भी आई थी, पर तब सब साथ में थे और सुबह का वक्त था। इस वक्त तो ये सब और भी सुहावना लग रहा था। अचानक से उसका पैर एक सीढ़ी छोड़कर रह गया। वो गड़बड़ा गई। कुणाल ने आगे बढ़कर उसकी बाहें थाम ली और जल्दी उसे दूसरे हाथ से सहारा दिया। ये स्पर्श भी अद्भुत था। जैस्मिन ने जल्दी खुद को संभाला कि वो अभी घर से बाहर है और फिर मंदिर में ऊंचाई पर खड़े हैं। तुम ठीक हो? जी। आराम से सामने देखकर उतरो, कुणाल ने कहा और आगे बढ़ चला। जैस्मिन भी एहतियात बरतती सीढ़ियाँ उतर आई। बुलेट के पास आकर उसका फिर दिमाग ख़राब हो गया। कितनी मुश्किल से आई थी वो। आते वक्त कभी बास्केट संभालती, कभी सिर पर रखे अपने दुपट्टे को।
फिर बाइक पर ठंड भी लगनी थी, इसीलिए शॉल लेकर आई थी और कुणाल था। जैसे इन सबसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, वो तो बस उसके हालात के मज़े लिए जा रहा था। कैसे बैठेगी वो? हल्का हल्का अंधेरा भी होने को आया था। आते वक्त तो राम राम करके पहुँच गई। जाते वक्त मन में फिर वही खटका। एक बार मन में ईश्वर की विनती की, जैसे आई वैसे डोलते डोलते सही सही सलामत पहुँच भी जाएगी। क्या हुआ, डर लग रहा है? नहीं तो तो फिर बैठ क्यों नहीं रही? आते वक्त कंफर्टेबली आई थी ना। जैस्मिन को कुणाल पर गुस्सा आ रहा था। उनके रिश्ते में वो अभी इतनी ओपन नहीं हुई कि खुलकर उससे नाराज़गी जता सके, लेकिन वो भला कहाँ कंफर्टेबल थी। बार बार सर पर रखी चुन्नी संभाल रही थी। अगर ये सिर पर से उड़ गई तो गांव घर में बातें होंगी कि फलाना फलाना की बहू ने सिर पर दुपट्टा भी नहीं रखा हुआ था। अब कुणाल उससे पूछ रहा है कि वो आराम से है। ये तो उसका खुलेआम मजाक उड़ाया जा रहा था। अच्छी तरह पकड़ कर बैठो, कुणाल ने कहा और मुस्कुरा दिया। वो जानबूझकर जैस्मिन को तंग कर रहा था। आज दिन में जो भी हुआ उससे उसका मूड ख़राब था। एक जैस्मिन थी जिस पर वो अपनी थोड़ी बहुत मनमानी कर सुकून पा जाता था। उसे उलझन में डालना पसंद था। एक बात कहूँ आपसे? हाँ कहो। आप गाड़ी भी तो लेकर आ सकते थे। क्यों, बाइक में क्या प्रॉब्लम है? नहीं, प्रॉब्लम कोई नहीं है, मैं साथ में थी तो। तुम्हें बाइक पर बैठना नहीं आता? आता है, पर गांव में मुझे तो बार बार दुपट्टा सही करना पड़ रहा है। गांव की औरतों से सीखो कुछ, वो कैसे मैनेज करती हैं। यहाँ तो ये हर घर की कहानी है, कुणाल बोल रहा था। एक बाइक पास से गुजरी जिस पर पीछे औरत बैठी हुई थी, पर दुपट्टा इस तरह सेट था सेट हुआ था कि औरत को मानो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था, जबकि जैस्मिन संभाल संभाल कर थक गई थी। देखो इसे, सीखो कुछ, कितना आराम से बैठी है। आखिर तुम्हें भी तो इन सब की आदत होनी चाहिए, कभी न कभी तो सीखना पड़ेगा। बेहतर होगा अभी से शुरुआत करो। कुणाल उसे जानबूझकर बाइक पर लाया था ताकि वो इन चीज़ों को फेस करे। ये आदमी समझता सब है, पर दिखाता ऐसे है जैसे उसे कुछ मालूम ही नहीं। ये सफ़र तो कुणाल के लिए बहुत रोमांचित था। इसीलिए आप जानबूझकर मुझे मुझे ऐसे लाए, सॉरी, इसीलिए आप जानबूझकर मुझे ऐसे लाए। आप जीप भी तो ला सकते थे ना। क्यों, तुम्हें अच्छा नहीं लगा? एक्चुअली मैं चाहता था कि तुम गांव को अच्छे से देखो। गाड़ी या जीप में वो मज़ा कहाँ जो बाइक पर बैठने में आता है। ये तो सही बात थी। गांव तो वो पूरा देखते हुए आई थी और फिर खेत खलियानों का रास्ता भी उसे आनंदित कर रहा था। डर लग रहा था। स्पीड डर लग रहा है, स्पीड धीरे करूं? नहीं, मैं ठीक हूँ। तो फिर कसकर पकड़ो, कहीं गिर गई तो चोट लग जाएगी। जैस्मिन ने कुणाल को अच्छे से थाम लिया।
आपको ठंड नहीं लग रही? नहीं, तुम्हें लग रही है क्या? थोड़ी थोड़ी। जैस्मिन पूरी तरह कुणाल के पीछे बैठी थी ताकि उसे हवा कम लगे, जबकि कुणाल तो आगे बैठा था। सामने आते जाते हवा के झोंके बर्दाश्त कर रहा था। ये आदमी किस मिट्टी का बना था, इसे कुछ एहसास ही नहीं होता। अच्छी बात है, लगनी चाहिए, पर अगर ठंड लग गई तो? मैं तो चाहता हूँ तुम्हें ठंड लगे और मुझे दूर करने का मौका मिले, कुणाल ने मुस्कुरा कर कहा। जैस्मिन कुणाल की दो मयानी बातें समझ गई, वो भी बस हौले से हंस दी। मैं जो पिछले दिनों तो सॉरी मैं जो पिछले दिनों तो तक रहा, ये चेहरा होरे किसका है जो मैनू होर किते लभ्या ना, तेरे नैन विचों दिसदा है। नदी झील या पर्वत है या कोई खजाना ख्वाबा दा। जैस्मीन जो दुपट्टा कसकर पकड़ी थी, उसका आधा चेहरा कुणाल के कंधे से ढका रहा था, जबकि आंखें और माथा। कुणाल बाइक के शीशे में देखते हुए गाना गुनगुना रहा था। जैस्मिन को तो ताज्जुब हुआ कुणाल से, वो ऐसा भी कभी कुछ सुनेगी। उसे लगा ऐसी ख्वाहिशें ख्वाहिशें ही रहने वाली हैं, पर कुणाल तो बना ही उसे हैरान करने के लिए था और कदम कदम पर उसे हैरत में डाल देता। कुणाल भी गुनगुनाए जा रहा था, वो मुस्कुराए जा रही थी। आपको गाना भी आ, आपको गाने भी आते हैं? ऐसा कोई काम नहीं जो कुणाल चौधरी नहीं कर सकता। अभी तो तुमने इस समुद्र से चुल्लू भर उठाया है, अभी पूरा समुद्र बाकी पड़ा है जैस्मिन, और ज़िंदगी भी। मैं तुम्हें हैरान परेशान करता रहूँगा। कुणाल जैस्मिन के साथ वक्त बिताकर अपनी परेशानी काफ़ी हद तक भूल जाता था और आज तो वो बिल्कुल ही भूल गया। पूरा दिन कसमकस और दुविधा में गुजरी, पर अब ये ज़िंदगी नई राग गा रही थी। बसंत का मौसम, शाम का वक्त, हरे पीले फसलों से लहराते खेत और साथ में हम सफ़र। एक सुकून भरी ज़िंदगी के लिए भला और क्या तवक्को की क्या जग तवक्को की जा सकती है। कुणाल के मुंह से एक ही नाम निकला, परफेक्ट। वाकई ये अब सुकून में था। अच्छा, मतलब समझाइए गाने का, जैस्मिन बहुत देर बाद बोली। तुमने नहीं सुना पहले कभी? कुणाल को हैरानी हुई। काजल की संगति में रहकर उसने पंजाबी हरियाणवी गाने नहीं सुने। वो तो दिन भर नाचती फिरती है। नहीं, मुझे हरियाणवी समझ नहीं आती। कुणाल ने बाइक रोकी और पीछे पलटकर जैस्मिन को देखा। क्या हुआ, आप इस तरह मुझे क्यों देख रहे हैं? जैस्मिन को लगा उससे कोई गलती हो गई, शायद वो कुछ ज़्यादा ही फ्रैंक हो रही थी। वो भी ना छलकती गगरिया है, जल्दी ही छलक जाती है। हम्म।
कुछ नहीं, सोच रहा हूँ लैंग्वेज पे तुम्हारी पकड़ कितनी कमज़ोर है। वैसे ये हरियाणवी नहीं, पंजाबी थी, कुणाल ने जैस्मिन से कहा। जैस्मिन ने दांतों तले जीभ दबा ली। क्या ज़रूरत है ज़्यादा बोलने की, वो तो बस कुणाल के मुंह से सुनना चाहती थी। अब गलती में आकर चुप होकर बैठ गई। कुणाल आखिर जैस्मिन को कपकपाते हुए घर वापस ले ही आया था। जैस्मिन तो जैसे तैसे सोल में सिमटी जा रही थी, बाकी उसे ठंड कुछ ज़्यादा ही लगती थी। एक तो वो ऐसे खुले खुले माहौल में कभी रही नहीं, फिर शाम के वक्त बाइक का सफ़र। वो धूसते हुए सी नीचे उतरी। क्या हुआ, ठंड लग रही है? हाँ, मैंने कहा था ना आपकी वजह से मुझे सर्दी लग जाएगी। कोई बात नहीं, मेरी वजह से लगी है तो बचाऊंगा भी मैं ही, तुम चिंता मत करो, कुणाल ने जैस्मिन के करीब आकर कहा। जैस्मिन उसकी आंखों में झांक रही थी, जहां ढेरों अरमान आकर जहां ढेरों अरमान आकर रह रहे थे। जैस्मिन के मन में भी कई ख्वाहिशों ने अंगड़ाई ली। गैरेज में कोई नहीं था और वो ट्रैक्टर के एक साइड बाइक थाम कर उसी के पास खड़ा था। जैस्मिन ट्रैक्टर के पिछले टायर से लग कर खड़ी थी और कुणाल ने उसे खुद से ढक रखा था। वो उतर कर संभल ही रही थी कि रॉकी रोनी दौड़ते हुए उसके पास आए। जैस्मिन ने कुणाल की बाजू पकड़ ली। आज दोपहर में ही तो तुम उनके साथ खेल रही थी, मुझे लगा दोस्ती हो गई होगी। तुम तो अब भी डर रही हो। वो भाग कर आते हैं ना तो मैं डर जाती हूँ, आदत नहीं है ना। जैस्मिन ने अपनी घबराहट समेट कर कहा। उनके आ जाने से दोनों एक दूसरे सॉरी उनके आ जाने से दोनों एक दूसरे के जादुई शहर से दूर हुए। वो दोनों कुणाल से चिपक रहे थे और सामने खड़ी जैस्मीन भी उसकी बाजू होते उसमें सिमट रही थी। कुणाल ने एक हाथ बढ़ाकर जैस्मिन को अपने और नज़दीक कर लिया। कुणाल उसके सामने चुटकी बजा रहा था। वो बस कुणाल से दुलार चाहते थे। जैस्मिन कभी उन्हें तो कभी कुणाल को देखती। इंसान और जानवर की बॉन्डिंग अगर हो तो बहुत बेहतर होती है। इसका जीता जागता उदाहरण उनके सामने था। वो तो कुणाल की एक छोटी सी आहट तक पहचान जाते थे। आपने इन्हें खेतों की रखवाली के लिए रखा है? जैस्मिन ने कुणाल में सिमटे हुए ही पूछा। कुणाल ने जैस्मिन को अपनी एक बाजू के घेरे में बंद कर रखा था और कुणाल उन्हें पुचकार रहा था। वैसे ही उनके साथ खेलते हुए जवाब दिया, नहीं, घर वालों की, और हाँ थोड़ी थोड़ी खेतों की भी। भला घर वालों को क्या खतरा? वो भी आगे कुछ पूछती, उससे पहले ही कानों में आवाज़ पड़ी, अरे भाई कमरा दे रखा है एक अलग सी, वो भी ऊपर सबसे अलग एकांत में, फिर भी खोपचे में घुस रहे हो। ये रेहान था जो कुणाल का इंतज़ार कर रहा था। कुणाल मंदिर गया था, इसीलिए वो दादी के पास ही बैठ गया। जैस्मिन ने कुछ उलझे हुए से कुणाल की ओर देखा। कोना? जी। खोपचा मतलब कोना होता है।
ओ अच्छा। जैस्मिन कुणाल की बाहों से निकल गई क्योंकि रेहान उधर ही आ रहा था। चलो अंदर। कुणाल रेहान के साथ आगे बढ़ गया और जैस्मिन उनके पीछे। दोस्तों, इस कहानी के इस चैप्टर का एंड यहीं पे होता है। मिलती हूँ कहानी के नेक्स्ट चैप्टर के साथ। आप लोगों को ये कहानी कैसी लग रही है? मुझे तो बड़ी ही प्यारी लग रही है, एकदम हटके, एकदम अलग सी। आप लोगों को कैसी लग रही है बिल्कुल कमेंट करके बताइएगा, भूलना नहीं।